मद्यप्रदेश की सियासत वार पलटवार के बाद अब सीधे तीखे नीजी हमलों तक पहुँच गई है गौलेर की डबरा विधानसभा की प्रत्याशी इमर्ती देवी और मद्यप्रदेश के पूर मुख्यमंत्री कमलनाथ के बीच जुबानी वार देखने को मिल रही है हाल ही में कमलनाथ द्वारा इमर्ती देवी को लेकर दिये गए बयान ने खूप सूर्ख्या बटोरी थी लेकिन उसके बाद अब इमर्ती देवी ने कमलनाथ को लेकर बड़ा विवादित बयान दिया है जो कि चर्चा का विशे बना हुआ है खेरवार पलटवार के इस दौर में उप्चनाओं में आम जन्दा और उनके लिए करने वाले विकास और उससे जुड़े मुद्दों पर कोई खास चर्चा नहीं कर रहा है जो कि मद्धिप्रदेश की राजनिती के लिए बड़े ही शर्म की बात है इतने मेरे बेटों के सामने और कमनात ने जो भाता बोली है उस दिन मेरा पूरा का पूरा परवार जितने बैटे हैं दबरा विधानसवा में मैं कभी ना विधायक बनी ना मैं कभी मंत्री बनी मैं दब्रा विधान सवा की आप आई देखते होंगे कि आपकी परवार की महला हूँ दब्रा विधान सवा की और अगर परवार की महला की आपने तीन तारी को लाज नहीं राखी तो आप जानो आपको काम जानो हम सबसे आपने यह कहना चाहते हैं कि मैं अकेली निया कल हमारे प्रदेश में पूरे मत्परदेश में अगल पूर्मुख मंत्री ऐसी भासा भोल सकते हैं हम बता दे हम सही सही बात करते हैं हमाइते ना कि अगये लोगे अगये अगया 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 आगयान अगया वच्टाइब में इसा थे और पूरी निख और तो उसे लोग चल पांगे बिश्याए तब बन गया हम फ्युक्ति लेगी है आब अब हम क्यानित में मंत्री है और वो ऐसी भासा भोल के हमसे जा रहे तो मैं और पूरी माई के दिन चल रहते भगवती के दिन चल रहते और भगवती के सामने अगर ऐसी बाता बोली न तो आप देख लेना मक्ठ परदेश में जीवन में कहां रिस पाइटी की सरकार ने लागी जीवन में और अच्छाइट के अच्छाइट गुदाए भगवती जन्ता पाइटी जीत रही और हमेशा वो अब भगवती जन्ता पाइटी की सरकार रहेगी आपको सरकार के साथ रहना है और अपनी मरती के साथ रहना है धन्दबाद जै